नमस्कार दोस्तों, हल्दी लगी ना फिटकरी और रंग चोखा। जी हाँ, ये मशहूर कहावत है, आपने सुनी होगी। कुछ ऐसा ही कोचिंग क्लासेस में होता है। इस कोचिंग क्लासेस का बिजनेस चंद रुपए लगाकर चालू कर लिया जाता है। एक ठो रूम लेते हैं और शुरू किया जाता है और फिर शुरू होता है मोटी फीस लेने का सिलसिला। छात्रों से फीस वसूलते हैं और इन स्वयंभू कोचिंग क्लासेज में संस्थानों के पास ना तो मानक लाइसेंस है और ना ही गुणवत्ता है। नगर में ऐसे चल रहे कुछ अवैध कोचिंग संस्थानों के विरुद्ध कार्रवाई हेतु कल मैं कलेक्टर से बात करूंगा ताकि अहमदाबाद और भोपाल और अब बेगमगंज जैसी घटनाओं की पुनरावृत्ति ना हो और बच्चियों का भविष्य सुरक्षित हो सके। बेगमगंज से हमारे संवाददाता भरत सिंह की रिपोर्ट। बेगमगंज में बेटियां नहीं सुरक्षित। नगर के कोचिंग सेंटर में एक आवारा युवक ने एक युवती से खुलेआम छेड़छाड़ की और गला दबाकर मारपीट की। पास दुकानदार ने युवती को बचाया। युवती के साथ मारपीट करने वाला युवक वहां से भाग गया। जब पुलिस को सूचना मिली तब जाकर पुलिस वहां पहुंची और आरोपी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है। आज देखा जाए तो बड़े-बड़े शहरों में आए दिन महिलाएं और युवतियों के अत्याचार की खबर सुनते हैं। किसी न किसी महिला युवती के साथ हैवान नियत के द्वारा अपराध किए जाते हैं। उन्हें बड़े शहरों में का असर आज छोटे-छोटे शहरों में भी देखने को मिल रहा है, जिससे अब बेगमगंज भी अछूता नहीं रह गया। जहां बेगमगंज का माहौल हमेशा बेटियां बच्चियों के लिए युवाओं में अच्छी सोच रखने वाला शहर माना जाता था, लेकिन वहीं बेगमगंज अब बदल रहा है और यहां पर भी बेटियां सुरक्षित नहीं हैं। क्यों? आखिर किसकी गलती है? कौन है इसका जिम्मेदार? क्या आदमी की सोच बदल रही है या फिर पुलिस प्रशासन सख्त नहीं है जो बढ़ते अपराधों पर रोक नहीं लगा पा रहा है? बेगमगंज में विगत कुछ महीनों से युवतियों के साथ ऐसे आवारा किस्म के लड़के व असामाजिक तत्वों के द्वारा छेड़छाड़ को अंजाम दिया जाने लगा है। जहां बेटियां अभी घरों में खुलेआम निकलती थीं, वहीं अब बेटियां अब स्कूल कॉलेज अकेले जाने से डरने लगी हैं। यहां तक कि अब कोचिंग सेंटरों में भी बेटियां सुरक्षित नहीं रह गई हैं। आखिर पुलिस क्या करती है? ऐसे असामाजिक तत्वों पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं करती? यदि करती है तो उसे सिर्फ एफआईआर दर्ज कर छोड़ दिया जाता है या फिर किसी राजनीतिक दबाव के कारण कार्रवाई नहीं की जाती है। आखिर ऐसा माहौल रहा तो शायद बेगमगंज भी महिला अपराध में जाने जाने लगेगा। महिला अपराधों को रोकने के लिए जरूरत है पुलिस प्रशासन सख्त हो और बेटियों के साथ यदि कोई छेड़छाड़ करता है या किसी प्रकार की कोई अपराध करता है तो उस पर कड़ी कार्रवाई की जाए ताकि लोग अपराध करने से डरें और बेटियाँ सुरक्षित रहें। हल्दी लगे ना फिटकरी और रंग चोखा, जी हाँ, ये मशहूर कहावत है, आपने सुनी होगी। तो कुछ ऐसा ही कोचिंग क्लासेस का बिजनेस चंद रुपए लगाकर किराए का रूम लेकर ही शुरू किया जा सकता है और फिर शुरू होता है छात्रों से मोटी फीस वसूलने का सिलसिला। और इन स्वयंभू कोचिंग संस्थानों के पास ना तो मानक लाइसेंस है और ना ही गुणवत्ता है। नगर में ऐसे चल रहे कुछ अवैध कोचिंग संस्थानों के विरुद्ध कार्रवाई हेतु मैं कल कलेक्टर महोदय से भेंट करूँगा ताकि अहमदाबाद और भोपाल और अब बेगमगंज जैसी घटनाओं की पुनरावृत्ति दोबारा ना हो, बच्चियों का जीवन सुरक्षित रहे। बेगमगंज से हमारे संवाददाता भरत सिंह की रिपोर्ट।
रायसेन से हमारे संवाददाता।
संवाददाता शरद शर्मा की रिपोर्ट। मुख्तार मलिक की अलीशान कोठी जमी दो, सत्रह हजार वर्ग फुट भूमि अतिक्रमण मुक्त और दोनों की लागत लगभग एक करोड़। रायसेन जिले की गोहरगंज तहसील के अंतर्गत भोपाल जबलपुर मार्ग पर चौंतीस मील के पास ग्राम नंदौरा में मुख्तार मलिक के कब्जे से सत्रह हजार वर्ग फीट लगभग बयालीस लाख रुपए की 25 लाख रुपए की भूमि जिला प्रशासन ने अतिक्रमण मुक्त की है। इस भूमि पर 4000 वर्ग फुट पर लगभग 50 लाख रुपए की लागत से निर्मित अलीशान कोठी ढहा दी गई है। यहां पर डेयरी बनी हुई थी। रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। गंजबासौदा से हमारे संवाददाता रवि चौरसिया की रिपोर्ट। अतिक्रमण के चलते रहवासियों ने नापा ने दिए नोटिस। प्रदेश सरकार की अतिक्रमण हटाओ मुहिम पूरे प्रदेश में अपनी रफ्तार पकड़ चुकी है। वहीं गंजबासौदा नगर पालिका प्रशासन भी धीमी गति से इस मुहिम को अपना योगदान देकर खाना पूर्ति कर रही है। नागरीय क्षेत्र में नदी नाले एवं शासकीय भूमि पर रसूखदार एवं राजनीतिक प्रभाव वाले लोगों ने अतिक्रमण कर हजारों वर्ग मीटर की करोड़ों की जमीन मुख्य मार्गों पर से दबा रखी है। वहीं नापा प्रशासन मुख्य मार्गों का अतिक्रमण हटाने की बजाय गलियों का अतिक्रमण हटाने में रुचि दिखा रही है, जिसके चलते नगर पालिका ने गंज बासौदा के वार्ड नंबर आठ पर बस स्टैंड महाराणा प्रताप चौक से तोमर मैरिज गार्डन वाली गली में लगभग एक दर्जन निवासियों को नोटिस देकर अतिक्रमण हटाए जाने के निर्देश दे दिए हैं। ऐसे में प्रशासन की तरह कार्रवाइयों पर क्षेत्र के जनप्रतिनिधि भी चुप्पी है, नगरवासियों को खल रही है। नगरवासी एवं सदस्य बासौदा विकास संघर्ष समिति इस संबंध में रहवासियों का कहना है कि अचानक नगर पालिका ने यह नोटिस दिए हैं, जबकि यहां पिछले कई वर्षों से रह रहे हैं। प्लाट की रजिस्ट्री एवं भवन निर्माण की तमाम अनुमतियां हैं जो कि शासकीय विभागों से प्राप्त हैं। साथ ही नोटिस धारियों एवं वार्ड वासियों से नगर पालिका पर जमीन गलत तरीके से की गई नपाई को लेकर कई गंभीर आरोप भी लगाए हैं। वहीं दूसरी ओर नगर की मुख्य सड़कों पर नालों के ऊपर पक्के एवं स्थायी रूप से हो रहे अतिक्रमण को छोड़कर इस तरह गलियों में अतिक्रमण बताकर बिना सीमांकन किए हुए हमें नोटिस देकर नगर पालिका नगर के बड़े-बड़े अतिक्रमणकारियों को।
होता है और शुरुआत हमें कहीं ना कहीं से करना ही होगी। ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर किसी एक जगह को लेके जहाँ जहाँ पर भी शहर में अतिक्रमण हमें दिखेगा, हम उन पर सख्त कार्रवाई करेंगे।